गुरु जी शुक्राना गुरु जी अनन्तम शुक्राना संगत जी जब गुरु जी से मिलने का वक्त आता है तो जैसे एक कॉल आती है संगत की हो गुरु जी की हो गुरु जब बुलाते हैं तब पता है क्या होता है दिल में एक बमंडर सा उख जाता है वेता भी खेंचती चली जाती है बड़े मंदिर की तरफ तब जितनी मरजी रुकावटें आएं जीवन में कोई हजार रोके पर जब गुरुजी का परवेश हमारे जीवन में होता है तब इसे कोई नहीं रोक सकता दिवानगी की हद देखो शादी में छतरपूर गई मासी के बेटे की शादी थी पर छुपकर मंदिर के लिए निकल गई पडोस में ही मंदिर था इतनी मुश्किल से गाड़ी लगाई थी पारकिंग में बहुत पीछे गाड़ी लगी वी थी सब नाच रहे हैं शादी में इंचोई कर रहे हैं मैं भी बहुत त्यार व्यार होकर अच्छे से बहुती सुंदर लहंगा कम साड़ी पहनी हुई है और चल दियों में बड़े मंदिर की तरफ अपनी छोटी बेटी को लेकर और बेटे को लेकर और हम मालंगर पशाद खा रहे हैं दिवानगी की हद तो देखो क्या चाहता है कोई दिवाना जब हम इतना पयार कर लेते हैं गुरुजी को तब उन्हें भी हमसे पयार हो जाता है बस ये समझलो संगत जी ये गुरुजी जो है ना हमारे ये कोई चमत कारी बाबा नहीं है ये तो सिरफ प्यार की पुजारी हैं, ये वो रब हैं जिनोंने सब का कल्यान किया है और करने आए हैं, संगत को जब तारना होता है उसे घर से पकड़ कर ले आते हैं, सेवा चाहे तो सेवा देते हैं, सिम्रन चाहो तो सिम्रन देंगे, सत्संग चाहो तो सत्संग देंगे, जो आपकी भूक होगी न, वही देते हैं। कुछ लोग पैसा मांगते हैं, गाड़ियां मांगते हैं, बिजनस मांगते हैं, तो उन्हें उसी में रमा देते हैं वो। ले लो तुम्हें ये चाहिए तो, पर आना तो तुम्हें एक ही जगाँ पर होगा। एंड तो तुम्हारा यही है सिम्रन अब किसी को गुरू जी गाने सुनवा कर ब्लेस करते हैं किसी को डांस करा कर ब्लेस करते हैं भगवान बार बार धरती पर क्यों आते हैं इस दुनिया के तमाशों को ठीक करने आते हैं कल्यान करने आते हैं गुरू अपनी मर्जी से चोला सत्संग रिकॉर्ड कर रही हूं थोड़ी थोड़ी देर में मुझे बारिश की बूंदों में एक अजीब सी आवास सुनाई देती है जैसे कोई घहरी-घहरी सांस ले रहा है मुझे पक्का पता है गुरू जी यहीं कई आसपास मेरे आसपास ही है और मेरा सत्संग सुन रहे है क्योंकि उनके उकम के बिना तो मैं कुछ भी न लिख सकती हूं न रिकॉर्ड कर सकती हूं मैं हमेशा अपने सत्संग में एक ही बात कहती हूं कि गुरू जी जिजिन चाहेंगे मेरी जिवा में ताला लगा देंगे ये जबान यूहीं बंद कर देंगे पता भी नहीं चलेगा अब गुरू जी कौन है शिव है महाशिव है शिव ने तो हमेशा ही विश्पिया दुन्या के कल्यान के लिए स्रिष्टी आती रही जाती रही आगे भी आती रहेगी जाती रहेगी आज जो हमें ये जीवन मिला है इस जीवन में इस स्रिष्टी को अगर हम मंतरचाव देते रहें अपना bank account बढ़ाते रहें जब जरूरी होगा तब गुरुजी उसका फल हमें स्वयम दे देंगे बहुत बार ऐसा हुआ इतने experiences हैं मेरे इतनी बार accident हुआ पर बचा लिया गुरुजी ने अभी हाली में मैं आपको एक सत्संग सुनाती हूँ मेरे बेटे का accident हुआ मेरा बेटा साहिब और मेरे अंकल और उनके साथ में तीन और उनके स्टाफ के कारीगर थे ये सब जा रहे थे ब्रिंदावन अपने project के लिए मैंने पहले भी शियर किया था ये सत्संग शायद पर ग क्योंकि गुरू जी बुलवा रहे हैं शायद आज किसी को यह answer मिल जाए पहले ना मिला हो तो गुरू जी कहते हैं कोई कोई सत्संग में तुम्हें बार बार सुनवाता हूं जैसे हमारे प्यारे शीव अंकल का सत्संग एक ही सत्संग है हमेशा हर जगा वही सुनाते हैं कर यूट्यूब पर मैं कुछ देख रही होती हूं तो बीट में आ जाता है बुलबुल आंटी सत्संग पार्ट नमबर 28 पार्ट नमबर 17 मुझे लगता है यह गुदूची का हुकम है कि तो इसको सुन और इसे दुबारा शेयर कर शायद इसकी आज फिर से जरूरत है संकत को तो संकत जी मेरा बेटा और सब जा रहे थे तो रास्ते में हाइवे पर नौइडा से निकले वो विरिंदावन की तरफ जब महुचने लगे बहुत तेस स्पीड में गाड़ी चल रही थी 120 की स्पीड पे बड़े बुरे तरीके से एक बाइक वाला सामने से आया इनकी गाड़ी के साथ घिसरता हुआ कितनी दूर तक चलता चला गया बिल्कुल गाड़ी के पईये के साथ साथ मेरा बेटे ने जब मुझे बताया मैं तो यूएस में ही थी मेरे को जब उसने बताया तो उसकी आवास कहा पर रही थी संगत जी कि कहता है कि ममा एक पल के लिए हमें सब नजर आ गया सबसे पहले हमें गुरू जी नजर आए हमें मौत नजर आई हमने सोचा आज ये बंद पापा ने मंतर जाब चला रखा था जब हम सुभा घर से निकले थे तो उसने बहुत जिद की कि थोड़ी दिर गाने चला दो मैं गाड़ी नहीं चला सकता जाब बाद में चलाना तो संगत जी वे बोला कि पापा ने बोला कि नहीं पहले तो मंतर जाब चलेगा एक घंटा गजित्ता आगे तक गया और जब हमने गाड़ी को रोका तो गाड़ी में से चारों तरफ से द्धुआ निकल रहा था इतनी स्पीड पर वो गाड़ी थी बोला कि पापा कापते कापते उतरे मैं तो उतरी नहीं पाया और सब जोड़ जोड़ से ओमनमशिवाय का जाप कर रह मेरे साथ तो बहुत होते हैं मैं तो इस चीज़ को मानती हूं कि गुरू जी है गुरू जी आंग संग विराज मान जब आप मंतल चाप का नियम नहीं चोड़ते हैं तो गुरू जी जाने की स्रूप में आकर आपको बचा लेते हैं देखे गुरू जी ने उस दिन पाँच लोग ये और एक वो बाइक वाला उनको छे लोगों को बचाया अचानक चारों तरफ से हजारों लोग निकल के आगे पता नहीं कहां कहां से कि ये बंदा मर गया मेरे अंकल ने बोला कि तू तो आज जेल जाएगा अज तूरा कुछ नहीं हो सकता ये बंदा मर चुका है और जब मैं सही था उसको हलकी सी पाउं मिखरों चाही उस इनसान ने खुद ही सब लोगों को बोला कि इनका कुछ कसूर नहीं है गलती मेरी है मैं बहुत तेजी से सामने से आ रहा था आप चाहिए मुझे कुछ नहीं हुआ तो मेरा बेटा बोला कि मैं आज मैंने अपनी जान को जाते हुए देखा और मैंने अपनी जान को वापस आते हुए देखा ये गुरुजी आए गुरुजी ने हमें हाथ देखर सब को बचा लिया गाड़ी बहुत बुरे तरीके से तूट गई थी कोई बहुत बड़ा कश्ट था जो इतनी जाने चली जाती पर गुरुजी ठील जी ने थोड़े में काड़ दिया मैं यहां बैठ कर शुकराना कर रही थी गुरुजी मैं यहां बैटी हो अभी-LY आई हो और अब आप बताओ कुछ हो जाता तो मेरी आत्मा तो यहीं तडपती रहती मैं कैसे आती वहाँ पर आप हो ना आपके हवाले सब को छोड़ तो गुरू जी ऐसे ही एक बार एक और सत्संग, आज मैं अपने बेटे की आपको सत्संग सुना रही है, यह है जब हम नयने गुरू जी से जुड़े थे, तब की बात है, तब मुझे बहुत अलग-अलग मंदिर से सब्रूप मिलते थे, कभी बेटे के पढ़ाई के लिए मि सब्रूप फ्रेम करा के भी बेट पे रखा था कि इसको मैं कल सुभा लगाऊंगी वॉल पर, अगले दिन मैं अपना उस समय में स्टूडियो जाती थी, वो देर से सोके उठा, उसकी उजिन वो घर में था, तो मैं चली गई स्टूडियो, गर्मी के दिन थे संगर जी, मु कोई उसमें आवाज नहीं थी, चलते चलते, वो पंखा, चलता हुआ पंखा, मेरी बेटे के उपर गिर गया, उसकी टांगों के लोग पर, और आप बिलीफ करोगे, कि उसने उस समय सिरफ एक छोटी सी शॉट्स पहने हुई थी, गर्मी बहुत थी, लाइट चली गई थी, एसी बन था, तो उसने अपने चादर वादर सब हटा रखी थी, कपड़े भी नहीं पहने हुए थे, और उसको पंखा नीचे गिरते ही, पंखे के तीनों पर अलग-अलग कट-कट के पतानी किदर उधर गिर गए, अवाज आई धमाका हुआ, और पंखा पूरा का पूरा बेड के साइडों में जाके गिरा, और मेरा बेटा उठा, उसकी रूख आप गई, कि मुझे कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि उस दिन उसके कमरे में गुरू जी का सवरू बिराचमान था, जै गुरू जी, गुरू जी ने कितनी वार आकर, पहले ही ब्लेस कर दिया, उसे दिये थे, संगर जी गुरू जी एक डिवाइन लाइट है, वह एक रोचनी है, जो अगर किसी को नजर ना भी आए ना, तो अभी उसका तो कल्यान होना ही है, अगर उनकी किरपा हो जाए, एक अंधे लड़के को दिखे, अंध विध्याले में हमने सत्संग रखा था, वहा कितना सुंदर एक्सबीजियंस सा संगर जीव है, बोला कि मुझी तो यहाँ पर एक रोशनी दिखाई दे रही थी, और कुछ नहीं, कमाल है, अंधे को रोशनी दिखाई दे रही ये गद्दी पर, क्या है हमारे गुरू जी, फिर एक डिसेबल लड़की को ब्लेस किया, ड बच्चों के साथ खेलने, उनको कुछ सिखाने जाती है, गुरू जी जाना चाते होंगे, वहां की सुप्रिडेंट मान गई, और गुंगे बहरे बच्चे लड़कियां, जो की बिलकुल समझ नहीं, उनको मानसिक रूप से भी कुछ लोग बिमार, उनके या गुरू जी की शियर करवा रहे हैं, जाने क्या लीला है उनकी, तो अगली बार कुछ दिनों के बाद ही, महाँ पर दो लड़कियों की शादी हो गई, एक जो गुंगी बहरी थी, और एक गुंगी बहरी के साथ उसका एक हाथ भी नहीं था, बड़ी सुंदर उसको मैंने धुलन बनाया, उसका मेकप किया, दोनों का एरब्रेश मेकप किया, इतनी ब्लेसिंग, इतनी ब्लेसिंग, संगज जी मेकप करते हुए, मेरे साथ, मेरे साथ एक आंटी थी, सेवादार शाल्मी आंटी, और हम दोनों को गार्डन में, उनकी बाग में, मोर की अवास सुनाई देरी, बाहर सटसंग हुआ, बहुत सारी संगत ने आके उस बच्ची को गिफ्ट दिये, बहुत ही प्यारी लग रही थी वो बच्ची, शुकराना गुरु जी, चै गुरु जी, संगा जी जो सटसंग आप सुनते हैं ना, चै वो कोई भी सुनाए, भी सब गुरु जी ही कराते हैं, जहां लेनी होती है, वहाँ चाहे काम के लिए भीज़ दे, जैसे एक मॉल में स्टूडियो खुलवाया, मैं कभी सोचती थी कि लोग एक ही जगा अपनी शौप रखते हैं, चलाते हैं, हमारा काइनात स्टूडियो, गुरु जी ने कैसे ब्लेस किया, ये कहानी भी बहुत स संदर है, अगले आपको सर्संग में सुनाओंगी, और उसमें मैं बहुत सारे सर्संग शेयर करूँगी, बहुत सारे, क्योंकि ये सर्संग थोड़ा सा लंबा हो गया है संगजी, तो इतना मैं लंबा रिकॉर्ड नहीं कर पाऊंगी, तो मैं यहां आप से बिदा लेती हू फिर रिकॉर्डिंग करूँगी, जै गुरू जी, शुक्राना गुरू जी, अनन्तम शुक्राना, संगजी जब गुरू जी से मिलने का वक्त आता है, तो जैसे एक कॉल आती है, संगजी